दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Priyanka Chopra, करीना कपूर और कटरीना कैफ की साल 2000 से लेकर साल 2009 तक की टोटल फिल्मों के बारे में। यानी कि साल 2000 से लेकर साल 2009 तक Priyanka Chopra, करीना कपूर और कटरीना कैफ ने टोटल कितनी कितनी फिल्मों में काम किया, इनमें से कितनी फिल्में हिट रही, कितनी फ्लॉप रही, सभी फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। और साथ ही साथ आपको यह भी बताने वाला हूं कि Priyanka Chopra, करीना कपूर या फिर कटरीना कैफ साल 2000 से लेकर साल 2009 तक ये जो 10 सालों का करियर था, इसमें सबसे ज्यादा हिट और सुपरहिट किसके नाम है, तो बात करेंगे इसी के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं Priyanka Chopra की। तो Priyanka Chopra ने अपने इन पूरे 10 सालों के करियर में लगभग 25 फिल्मों में काम किया है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि साल 2000 और साल 2001 और साल 2002 ये तीन साल प्रियंका के चोपड़ा के लिए बिल्कुल खाली थे, क्योंकि Priyanka Chopra ने अपने करियर की शुरुआत की थी साल 2003 में आई फिल्म द हीरो से। तो साल 2003 में Priyanka Chopra ने दो फिल्मों में काम किया था, जिसमें द हीरो और अंदाज जैसी फिल्में शामिल थी। द हीरो 26 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी और अंदाज 16 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। 2004 में Priyanka Chopra ने की थी मुझसे शादी करोगी, ऐतराज, प्लान, किस्मत और असंभव। मुझसे शादी करोगी 30 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी, ऐतराज 15 करोड़ 50 लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी, प्लान 6.5 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी, किस्मत 5 करोड़ रुपए कमाकर डिसास्टर रही थी, असंभव 3 करोड़ रुपए कमाकर डिसास्टर रही थी। साल 2005 में Priyanka Chopra ने की थी ब्लफ मास्टर, वक्त, बरसात, करम और ब्लैकमेल। ब्लफ मास्टर 19 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी, वक्त 20 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी, बरसात 10 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी, करम 5 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और ब्लैकमेल 4 करोड़ रुपए कमाकर डिसास्टर रही थी। 2006 में Priyanka Chopra ने की थी तीन फिल्में, क्रिश, डॉन और आपकी खातिर। क्रिश 72 करोड़ रुपए कमाकर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी, डॉन 50 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी और आपकी खातिर 6 करोड़ रुपए कमाकर डिसास्टर रही थी। 2007 में Priyanka Chopra ने की थी सलाम इश्क और बिग ब्रदर। सलाम इश्क 23 करोड़ रुपए कमाकर डिसास्टर रही थी, बिग ब्रदर 5 करोड़ रुपए कमाकर डिसास्टर रही थी। 2008 में Priyanka Chopra ने की थी दोस्ताना, फैशन, गॉड तुस्सी ग्रेट हो, लव स्टोरी 2050, चमकू और डरोना।
दोस्ताना 44 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। फैशन 26 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। गॉड तुसी ग्रेट हो साढ़े बारह करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। लव स्टोरी 2050 11 करोड़ रुपए कमाकर डिसास्टर रही थी। चमकू 2 करोड़ रुपए कमाकर डिसास्टर रही थी और डरोना 9 करोड़ रुपए कमाकर डिसास्टर रही थी। और साल 2009 में Priyanka Chopra ने दो फिल्में की थी, कमीने और व्हाट्स your राशि। कमीने 41 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी और व्हाट्स your राशि 10 करोड़ रुपए कमाकर डिसास्टर रही थी। अब Priyanka Chopra ने अपने पूरे करियर में यानी कि साल 2003 से लेकर साल 2009 तक टोटल 25 फिल्मों में काम किया। अब इसमें से अगर हिट फिल्मों की बात करें, सुपरहिट फिल्मों की बात करें, ब्लॉकबस्टर फिल्मों की बात करें, तो इसमें से Priyanka Chopra के जो हिट फिल्में हैं उसमें डॉन, ब्लफ मास्टर, मुझसे शादी करोगी और अंदाज, चार फिल्में हिट है। सुपरहिट Priyanka Chopra के करियर में इन 10 सालों में कोई भी फिल्म नहीं है। ब्लॉकबस्टर सिर्फ एक फिल्म है, वो है क्रिश। अब बात कर लेते हैं करीना कपूर की। तो करीना कपूर ने साल 2000 से लेकर साल 2009 तक लगभग 31 फिल्मों में काम किया था। साल 2000 में आ, करीना कपूर ने की थी सिर्फ एक फिल्म रिफ्यूजी, और रिफ्यूजी 17 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज साबित हुई थी। 2001 में करीना कपूर ने की थी कभी खुशी कभी गम, मुझे कुछ कहना है, अजनबी, यादें और अशोका। कभी खुशी कभी गम 55 करोड़ रुपए कमाकर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। मुझे कुछ कहना है 18 करोड़ रुपए कमाकर सुपरहिट रही थी। अजनबी 17 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। यादें 15 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। अशोका 12 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। करीना कपूर ने 2002 में की थी मुझसे दोस्ती करोगे और जीना सिर्फ मेरे लिए। मुझसे दोस्ती करोगे 13 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और जीना सिर्फ मेरे लिए 6.5 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। 2003 में करीना कपूर ने की थी मैं प्रेम की दीवानी हूं, एलओसी कारगिल, खुशी और तलाश। मैं प्रेम की दीवानी हूं 18 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। एलओसी कारगिल 17 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। खुशी 9 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और तलाश 8 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। 2004 में करीना कपूर ने की थी हलचल, ऐतराज, युवा, फिदा, देव और चमेली। हलचल 20 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। ऐतराज 15 करोड़ 50 लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। युवा 14 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। फिदा 10 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। देव 7 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और चमेली 3 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। 2005 में करीना कपूर ने की थी बेवफा, क्योंकि और दोस्ती। बेवफा 17 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी, क्योंकि 13 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और दोस्ती 9 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी।
2006 में करीना कपूर ने की थी 36 चाइना टाउन, ओमकारा और चुप चुप के। 36 चाइना टाउन 25 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी, ओमकारा 23 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और चुप चुप के 14 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। साल 2007 में करीना कपूर ने सिर्फ एक फिल्म में काम किया था। फिल्म का नाम था जब we met और जब we met ने 31 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। 2008 में करीना कपूर ने की थी गोलमाल रिटर्न और टशन। गोलमाल रिटर्न इक्यावन करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी और टशन 30 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। 2009 में करीना कपूर ने की थी थ्री इडियट्स, कमबख्त इश्क, कुर्बान और मैं और मिसेस खन्ना। थ्री इडियट्स 200 करोड़ रुपए कमाकर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। कमबख्त इश्क 47 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। कुर्बान 23 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। मैं और मिसेस खन्ना 7 करोड़ रुपए कमाकर डिसास्टर रही थी। अब बात करें करीना कपूर की हिट, सुपरहिट और ब्लॉकबस्टर फिल्मों की, तो करीना कपूर की हिट लिस्ट में चार फिल्में शामिल है, जिसमें गोलमाल रिटर्न, जब we met, 36 China town और हलचल जैसी फिल्में शामिल है। सुपरहिट एक फिल्म है मुझे कुछ कहना है और ब्लॉकबस्टर लगभग दो फिल्में हैं, कभी खुशी कभी गम और थ्री इडियट। अब अगर बात की जाए कटरीना कफ, Katrina कैफ की, तो कटरीना कैफ ने अपने इस 2003 से लेकर और 2009 तक के करियर में लगभग 14 फिल्मों में काम किया है। 2003 में कटरीना कैफ ने अपने करियर की शुरुआत की थी फिल्म बूम से और बूम फिल्म साल 2003 में 6 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। उसके बाद 2004 कटरीना कैफ के लिए बिल्कुल खाली रहा, लेकिन साल 2005 में कटरीना कैफ ने दो फिल्मों में काम किया, मैंने प्यार क्यों किया और सरकार। मैंने प्यार क्यों किया 26 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी और सरकार 25 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। 2006 में कटरीना कैफ ने की थी सिर्फ एक फिल्म हमको दीवाना कर गए और हमको दीवाना कर गए फिल्म ने 14 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। 2007 में कटरीना कैफ ने की थी वेलकम, पार्टनर, नमस्ते लंदन और अपने। वेलकम 70 करोड़ रुपए कमाकर सुपरहिट साबित हुई थी, पार्टनर 60 करोड़ रुपए कमाकर सुपरहिट रही थी, नमस्ते लंदन 37 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी और अपने 22 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। 2008 में कटरीना कैफ ने की थी सिंह इज किंग, रेस और युवराज। सिंह इज किंग अड़सठ करोड़ रुपए कमाकर सुपरहिट रही थी, रेस इकसठ करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी और युवराज 17 करोड़ रुपए कमाकर डिसास्टर रही थी। 2009 में कटरीना कैफ ने की थी अजब प्रेम की गजब कहानी, दे दनादन और न्यूयॉर्क। अजब प्रेम की गजब कहानी तिरसठ करोड़ रुपए कमाकर सुपरहिट साबित हुई थी, दे दनादन 48 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी, न्यूयॉर्क 45 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। अब करीना कपूर की अगर हिट और सुपरहिट फिल्मों की बात करें तो इसमें हिट फिल्मों की लिस्ट में पांच फिल्में शामिल है, न्यूयॉर्क, रेस, नमस्ते लंदन, सरकार, मैंने प्यार क्यों किया। सुपरहिट भी चार फिल्में हैं, अजब प्रेम की गजब कहानी, सिंह इज किंग, पार्टनर और वेलकम.
तो यहाँ पे अब अगर तीनों की परफॉर्मेंस देखी जाए साल 2000 से लेकर साल 2009 तक, तो यहाँ पे कटरीना कैफ बहुत ही आगे है करीना कपूर और Priyanka Chopra से। तो यहाँ पर कटरीना कैफ ने बाजी मारी है। लेकिन दोस्तों आपको इन तीनों में किसकी परफॉर्मेंस सबसे ज्यादा अच्छी लगी और कटरीना कैफ, Priyanka Chopra या फिर करीना कपूर की आपको सबसे ज्यादा कौन सी फिल्म पसंद है, कमेंट में जरूर बताइएगा। THANK you.